गुड मॉर्निंग दोस्तों दोस्तों आज 506 कोर्स कोड के अंतरकत ब्लोक दो में मैं ब्यक्तित्य विकास पर थोड़ी बाते आपसे करूंगा कि ब्यक्तित्य विकास है क्या वास्ता में दोस्तों इस भाग में हम चर्चा करेंगे कि ब्यक्तित्य के विभीहिन पहलु किस पर कार विक्षित किए जा सकते हैं इन पहलुआ में स्वयम के अधारना भी फ्रेर ना भी बृतिया वह मुल सामिल है। स्वयम के अधारना क्या होती है। स्वयम के अधारना यानि आत्म अधारना। स्वयम के अधारना किसी व्यक्ति के व्यक्तितों का विगास काफी हद तक। उसके अपने बारे में विचारों पर निर्भर करता है। एक सकरात्म के श्वयम के अधारना से एक सवहाद्र पूर्ण बिक्सित सुविक्सित ब्रक्तितों बनता है। इसलिए यह हवाशक हैं कि बच्चों में सुरू से ही एक सकरात्म के स्वयम के अधारने बिख्षित करवाई जाए यानि बच्पन से ही उसको स्वयम के अधारने बिख्षित करवाई है जो समाजी करूँ से वांच निये हो बच्चों के अपने बारे में बिचार करने को ही स्वयम के अधरना कहते हैं यानि वे अपने बारे में सुचे, अपने बारे में बिचार करने के हम क्या हैं, क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए ये साय चीज अगर बच्चे सुचता है अपने बारे में तो उन्हें उसे हम cm के उधरना कहते हैं पर्यवारं के उस भाग में जिसमें वह रहता है उसका लिखनी है स्वम कहाता है और बागी के पड़य वरन जिसकी वह जानीकाडिय रखता है और जिससे वह यानि बच्चा प्रतिक्रिय करता है workout उलखनी पड़य वरन या महसूस किया जाने वाला पड़य वरन कहलाता है स्वयम नहीं。 स्वयम के अधार्णा वह है । जो वक्तित्梦क अपने वास्त्विक स्वयम के बारे में शुचता है। यह हमाय है। यहाँ दकिए स्वयम के अधार्णा यहाँ हो, लिखने यहाँ उस्वयम पड़िय वह 아侞्ना की स्वयम। एक नौजात सिसु दुनिया को एक ब्रहमित रव्यमान के रूप में पता है जैसे जैसे वो बड़ा होता है वो वस्तुवों में अंतर करना सिखता है वो अपनी वो पराई वस्तुवों में भिद करता है वो अपने आसपास की दुनिया को महसूस करता है और उससे प्रतिक लिये करता है स्वयम की आधारना परिपकवता के सांत सांत बदलती है धारना में परिवर्थन के कारण ब्रिवहार में भी परिवर्थन आने लगता है प्रसंसा और आरोप, प्रसकार और दंड तथा सिख्षक का व्यक्तित वे बच्चो में स्वयम के ओधारना को पर्वाइद करते हैं, महान व्यक्तियों के जीवन से सकरात्मा का आत्में ओधारना विशित करने के प्रेरना मिलती हैं, इसलिए विध्यार्थियों को उनकी मान वक्तिएंगे के शहित्र के बारें पढ़ते हैं तो वे उन्हीं के अनुकूल का डुलिकेट करते हैं और वे अपने मन में यह अंते खिरिया में उसको लानी कोशीश करते हैं वे जैसे वेक्टिटिश्यों का वेक्तिटिटी पढ़ेंगे, सुनेंगे, समझेंगे देखें तो बच्चे उस सेरियल को देखकर उसी तरीका का वेवहार किया करते थे और आप दुसरा सेरियल उस तरीका करते हैं अगर हमारे बच्चे महान बेक्तियों के बारे में पढ़ें जाने या उनको बताया जाए तो बच्चों को दिमाग में मन मस्तिस्क पे वही चरीतरे वही ब्रक्तित्वे परभाव डालता है जिससे बच्चे उन्हीं का अनुकरन करने सिखते हैं। इससे विधार्टे को उनके जिवनिया पढ़ने के लिए कहां चाहिए। शिक्षक को उन्हें या थार्त वादी लक्षियों को निर्धायत करने के लिए मारग दर्शन करना चाहिए जो उनकी पहुंच कर नुरूप है और वास्तविक लक्षियों के निर्धारन से हतासा एवा निरासा बिख्सित होने की सम्होन रहती हैं यहां पर भी बता रहा है कि और वास्तविक लक्षियों के निर्धारन से जो चीशे मतलब को बास्तविक नहीं है रियल में नहीं है उससे बच्चों को अगर धायत कर दीजिए गा तो बच्चे क्या हो जाएंगे निरास हो जाएंगे अभी प्रिवर्णा अब यहां पर तब्र हो गया कि मतलब कि जैसा भी बच्चे स्वाइम का जहार ना उंदर रखते हैं अपने अंदर कुर्टे करते हैं थिक. ट्रुवे क्या सुझते एं यह हो गया जाएंग ? एक सकारातमक, क्या कर रहे हैं यह वापर, बच्चों में सुरू से ही एक सकारातमक, श्वयम की अधारना विक्षित करवाई जाए, जो समाजी के रूप से वंचनी हो, मत्लब समान में जो सही हो वही उसको अधारना विश्यत कर Vaayan की आउशकता होती है ठीक है बच्चे के अपने बारे में वीचार कहिए उसके सौह कहते हैं बच्य के अपने बारे में कैस होते हैं परवरान के कि शूद मैं उस्तों किया जाने वर्म हम लूविए पर आता है तक इस तरीखा से हम लोगों ने पढ़ा की विकृत्तों का फ्राथ बिके विकास ब्लूगों ने पढ़ा कि विकृत अधरता है और स्वयम के अधर्म प्रख्षा में अधिक्षा अधिगम में विद्यार्थियों को सिक्षक से लगतार अधिक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक् बच्चों में उनके विशिष्ट और सकता हूं, शंबंधी व्यक्ति गत अंतर होते हैं, जो उनके व्यक्तित वह सामाजिक आर्थिक प्रिष्ट भूनी पर अधायत होते हैं, इसलिए सुख्ष्पों को भी अविप्रेना तक्निकों में विभींता लानी होगी, और उन्हें पूर्ण धहंग से परियोग में लाना होगा, दुसरे सब्दों में परतिक सिस्य को विख्तिकत रूप से लक्ष की दिशा की ओर ले जाना होगा, जिसके बारे में वह जानता है कि और उसे प्रावत करना चाहता है, लक्ष सिस्यों के पहुंच के भीतर होने चाहिए, और प्राप्पे लगने चाहिए, शिश यह पाता है, पता लगाने में शक्षम होना चाहिए कि वह लक्ष की प्राप्ति कर पा रहा है या नहीं, या जि नहीं तो कमी कहां है, शिक्षक को आप इस शिश को जो पहर रहा है या अविप्रणा का अंतरगत है, साथियो, शिक्षक को हिप्रणा की केवल एक तक्निक पर सक्ति से वह पक्की तर अचिपके नहीं रहाना चाहिए, बलकि उसे विवेक पुन अब्यानिक ढंग से सभी तक्निकों का पड़ियों करना चाहिए, शिक्षक को कक्षा के भौतिक वतावरण का ध्यान लगना चाहिए, कक्षा के भीतर वाहर कोई ध्यान भंग करने वाले कारक नहीं होने चाहिए, शोर, तेज़ परकास, वो कुछ अवांचनिय नजारे बच्चों का ध्यार भंग करते हैं और रुची कम कर देते हैं, और साधान तक मान भी परसानी उत्पर्ण करता है, यानि गौर्ण में ज़्यादा हो तो भी परसानी उत्पर्ण होती है, यह कहीं परकार की किरियाएं भी बोड़ियत पैदा करती हैं, कक्षा कक्ष हवादार वो आकोर्शक धंग से सजाय जाने चाहिए, इसकूल परसार में फूल वाले पौधे होने चाहिए, सफाई और प्रयाप्त ध्यानों देना चाहिए, जोड़ देना चाहिए, अब सेकंड है, जनुजात आवेगों का बाहर निकलना, चोटे बच्चों के अधिकतर बेवहार जनुजात आवेगों द्वार निद्रशित होते हैं, बच्चे स्वभाव से बर जिग्यासु होते हैं, वे बहुत सारी क्रियाई करना चाहते हैं, हर नई वो अजीव बस्तु उन्हें आकोर्शित करती हैं, एक परभावी शिक्षक जिग्यासा के इस आवेगों परसाहित करेगा, वो नया पाठ हमेशा किसी उसके बहुत ही नय वो अजीव पहलों से शुरू करेगा, इसी परकार बचे कोई बस्तु बनाना चाहते हैं, शिक्षक को उन्हें नई चीजे बनाने, उनका सर्जन करने के लिए परसाहित करना च चाहिए, शिक्षक द्वार परसाहन रुपांतरन, यह साधारन तो देखा गया है कि बचे एक चीजी या क्रिया में लंबे समय तक ध्यान नहीं दे पाते हैं, शिक्षक न अधिकम प्रक्रिया के परभाविता, परभाविता काफी हद तक निर्भर करती हैं, शिक्षक की ब बेवहार में पडियों किये गए, तो साहन रुपांतरन पर, शिक्षक के बेवहार में कुछ सामान्य कक्षा में उपाता किस परकार है, शिक्षक के कक्षा में गती करना, शिक्षक के दोवारा किये गई इशारे, आवाज के पैटरन में बदलाव, सम्वेदना के नर में ब इन्हें इस परकर से वरे कृत किया जा सकता है कौ सक्रातमक मौलिक सुद्री धीकरण सिस्य के उत्तर देने के बाद सिख्षक मौखिक रूप से अच्छा बहुत अच्छा सही ठीक है आदिक अखर खुशी का संकेत देता है खौ शक्रातमक गैर मौखिक सुद्री धीकरण यानि इसमें सामिल है सीरहिलाना मुश्कुराना सिक्षक का सिस्य की ओड में त्रिपूर्ण बढ़ना देखना सिस्य के उत्तर को सिक्षक द्वारा वोट पर लिखना गौ नकरातमक गैर मौखिक सुद्री धीकरण इसके अंतर गुसा दिखाना अधिन्ता दिखाना गह नाकरात्मक मौखिक सुद्रिधिकरण इसमें सिख्षक दुवारा इस परकार के टिपणिया आती हैं नहीं गलत अच्छा नहीं बुड़ा उत्तर बिल्कुल नहीं आदी तो इस परकार से आगे हम दखते हैं कि बाह अधिगम क्या है तक प्रुषकार और दर्ण प्रुषकार और दर्ण देने के प्रकडिया को सुद्रिधिकरण कहते हैं सब वक्ति तो विकास महीं आता है प्रुषकार चाहा है समागरी के रूप में हो या प्रतिकातमक और बैग्यानिक हो बच्चे के शम्मान और शक्ता और सुरक्षा अधिक परभावी होता है जबकि अमीर घहर के वच्चों को फ्रतिकातमा फ़रुपवे से खुसी मिलती हैं खुसी के दौर खुसी और दौर्द विवहार के सबसे प्रने सिधान्त के अनुसार व्यक्ति उन खुसी देने वाले अनुभव को ढूंडते हैं जिनसे हमें संतुष्टी मिलती है और दर्द भरे अनुभव से वे दूर भागते हैं इस इधान्त का कक्षा में शिक्षान अधिगंपरक्रिय को फुरक परभाव हैं शिक्षा को खुसी देने वाले वह संतुष्ट परदान करने वाले अनुभव का पढ़ियोग करना ताकि वे आगे सिखने के लिए प्रेडित रहें साथ, प्राप्त लख्शे पौर्तियक पार्थ में एक लख्ष होना चाहिए जहां हमें पहुंचना है तभी विद्यारतियों तथा के लिए पृहिएकोर नहती क्राइब कर सकता है इसलिए शिक्षा को स्कूल के कार यानि पठ्थे संबंधी वह सफ पठ्थ है करम Bike कॉर्ण इस प्रकार। मैं चाहिए कि वुश्च में विभीन्ट सकता है और हर विद्यारती को 닉ने वा सक्ष्धा उसे सब फल्दा को अनुखाव का सुद्रिधी करण अधिगाम के हर अस्तार पर नियमित रूप से वह अक्सर मिलते रहने चाहिए विशेश का आराम में मुश्किला वास्था में अब यहां पर है कि दोस्तों बच्चों में बेक्तितों भी भीनता हैं तो यह सारे चीजें हैं दोस्तों वीडियो काफी लंबा हो रहा है इसलिए मैं अपने वीडियो के यहां पर समाप्त करना ज्यादा मुझे समझता हूं साथियो हम वीडियो बाने के लिए काफे प्रयास करते हैं और काफी इसको पाड़ना पड़ता है पाणने के बाद नहीं हम आप लोग सामने वीडियो परुसता हूं दोस्तों ये जो विक्तितों का विकास है ये एक बाद फिर बता दूं कि 506 कोर्स कोट के अंतरगाइद ब्लोक 2 से लिया गया है और ये काफे इंपॉर्टेंट है और ये जो चाप्टर है ये सिर्फ इसकूल मेही नहीं हमारे अपने अंदर भी हमरे असपास के बच्छों को भी विपयोगी हो सकता है, इसलिए इसके बारे में आया काफी जोड़ी है, अगर जानते हैं, तो बहुत ही हमें, सभोलियत मिलेगी, और दोस्तो हमारे विडियो अगर आप वाच्छा लगते हैं, अगर आप 1 लाइक करते हैं तो जाके हमारा मिड़ीयो को एक सकरातमा कदम मिलता है इसलिए दोस्तों आपसे गुजारी से है कि किर्प्या करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब, सेर और लाइक करना ना भूले थैंक यू, जय हिन, जय भात, बंदे मातरव